हाय, मैं Sarvagya Jain. आज हम बात करेंगे Electric Field की। तो Electric Field एक विजुअलाइजेशन के लिए टूल होता है। तो अपन देखते हैं कैसे। जैसे अपन को पिछले लेक्चर से क्या याद है, कूलम्स लॉ क्या था, F vector on Q I due to Q, मतलब force on Q I due to Q क्या था, one by four pi epsilon zero Q Q I upon R square R cap. तो ये अपन ने क्या किया कि फोर्स लिया, और फोर्स का क्या है कि अपन को पता है हर एक चार्ज पार्टिकल पे इस क्यू के चक्कर में फोर्स क्या लग रहा है, one by four pi epsilon zero Q Q I by R square R cap. तो अपन क्या कर सकते हैं, इसे इसको लिख सकते हैं किसी क्वांटिटी ई, जिसको अपन Electric Field कह रहे हैं, टाइम्स क्यू आई। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अपन एक वेक्टर एसोसिएट कर रहे हैं क्यू के साथ किसी डिस्टेंस are पे, जो कि कुछ इफेक्ट दे रहा है जिससे फोर्स लग रहा है क्यू आई पे। तो अपन क्या कह सकते हैं कि Electric Field एक फोर्स है जो यूनिट चार्ज पे लग रहा है। अपन इस फॉर्मूले में अगर Q is equal to Q I is equal to one डाल दे तो भी यही आ जाएगा अपने पास। तो अपने पास जो Electric Field है वो यूनिट चार्ज पे लगने वाली फोर्स है, एक तरीके से वो फोर्स ही है जो यूनिट चार्ज पे लग रहा है, पर वो क्या है, अपना इंडिपेंडेंट ऑफ द चार्ज है जो अपन ने वहां पे रखा है, वो केवल एक फिक्स चार्ज के लिए डिफाइन किया गया है। अच्छा, अपन इसे कैसे एक और तरीके से डिफाइन करेंगे। अब क्या है कि अपन क्या कर सकते हैं, अपन को अगर इलेक्ट्रिक, Electric Field निकालनी है तो अपन क्या कर सकते हैं, अपन कोई क्यू चार्ज लेंगे, उसके आसपास कोई चार्ज लाएंगे, जैसे मैं क्यू आई यहाँ पर लाया, उस पर फोर्स नापेंगे और फिर उसको डिवाइड बाय क्यू आई का मैग्नीट्यूड कर देंगे, इससे मेरे पास Electric Field आ जाएगी। पर इससे क्या दिक्कत हो सकती है कि अगर चार्ज क्यू आई बड़ा हुआ तो क्या होता है, कभी कभार जो कंडक्टर होते हैं ना उनमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हो जाता है, तो क्यू आई को अपन छोटा रखते हैं। वो कंडक्टर वाली बात अपन बाद में डिस्कस करेंगे जब कंडक्टर्स की बात करेंगे। तो जो क्यू आई है ना उसको छोटा रखना पड़ता है। तो क्यू आई छोटा रखने का मतलब क्या है कि उसको जीरो के आसपास रखना। तो अपन जो Electric Field है उसको कैसे डिफाइन करेंगे, Electric Field को डिफाइन करते हैं limit Q tends to zero. Q tends to zero का मतलब क्या हुआ कि क्यू को जीरो के पास ले जा रहे हैं अपन, जो फोर्स लगा उस क्यू पे आर वेक्टर की पोजीशन वेक्टर पे अपॉन द मैग्नीट्यूड क्यू। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये थोड़ा ख्याल रखते हैं एक्सपेरिमेंट के दौरान कि अपन को क्यू को छोटा रखना होता है। क्यों? क्योंकि फील्ड चेंज हो सकती है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन चेंज होगा तो फील्ड भी चेंज हो जाएगी, तो फील्ड चेंज ना हो इसलिए अपन ऐसा करते हैं कि क्यू को छोटा रखते हैं। तो ऐसा यूनिट क्या होगी, ऐसा यूनिट कैसे निकालें। अच्छा, इसमें जो फोर्स है उसमें न्यूटन था, अब इसको क्या किया अपन ने, चार्ज क्यू आई से डिवाइड किया है, तो उसमें क्या होगा, न्यूटन पर कूलम, तो इसलिए न्यूटन पर कूलम। इसकी एक और होती है वोल्ट पर मीटर, पर वोल्ट पर मीटर अपन एक बार पोटेंशियल डिफाइन करें उसी के बाद कर पाएंगे, क्योंकि पोटेंशियल की ऐसा यूनिट वोल्ट होती है।
अच्छा, अपन अब देखते हैं इतना इम्पोर्टेंट क्यों है ये, ये जो अपना जो Electric Field का नोशन है वो इतना इम्पोर्टेंट क्यों है। तो अब इससे क्या हो सकता है कि अपन किसी भी रीजन में जाए, जैसे अपन स्पेस में कहीं पर भी गए तो स्पेस में अपन को क्या करना है, अगर अपन को चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पता भी नहीं है तब भी अपन Electric Field मेजर कर सकते हैं। कैसे? किसी टेस्ट चार्ज को लेंगे क्यू को, किसी मान लेंगे, मान लेते हैं ओरिजिन ओ है कहीं, उससे आर वेक्टर पे जाएँगे, यहाँ पे मेरे को मान लेते हैं Electric Field जानना है, मेरे को चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन तो पता नहीं है स्पेस में क्या है, तो अपन एक टेस्ट चार्ज रखेंगे क्यू, उस पर फोर्स नापेंगे, उसको धक्का लगेगा तो अपन क्या वेइंग मशीन वगैरह से नाप सकते हैं जो फोर्स है, और फिर वो फोर्स नापा अपन ने और उसको क्यू से डिवाइड कर दिया तो अपन पास Electric Field आ गई। डायरेक्शन तो अपन को पता चली जाएगी, जहाँ पे धक्का लग रहा है वही डायरेक्शन है उसकी। तो अपन क्या कर सकते हैं, Electric Field को डिस्क्राइब कर सकते हैं बिना सोर्स चार्जेस को जाने। सोर्स चार्जेस कुछ भी हो अपन को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तब भी अपन Electric Field ढूंढ पा रहे हैं। अपन को क्या पता है, ये फॉर्मूला पता है, ये फॉर्मूला भी पता चल गया क्योंकि force is equal to Q into E vector, इसको याद रखना है। ये क्या है, अपन को कहीं चार्ज, अपन को Electric Field दी हुई है तो अपन क्या करेंगे, पहले उसे क्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे जिससे अपना फोर्स आ जाएगा उस क्यू पे लगने वाला। अब अपन को बहुत सारे चार्जेस दिए हैं तो उनकी वजह से Electric Field निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे? तो अपनी जो फील्ड की डेफिनेशन थी वो क्या थी, फोर्स जो लग रहा है चार्ज पे डिवाइड बाय क्यू, ठीक है, ये अपनी Electric Field थी उसकी डेफिनेशन। तो अपन जो फोर्स है क्यू पे वो सुपरपोजिशन से निकाल सकते थे बहुत सारे चार्जेस के कारण, वो क्या था, one by four pi epsilon zero Q Q I upon mod R vector minus R I vector का square into R vector minus R I vector upon mod R vector minus R I vector. ये यूनिट वेक्टर है, अभी मैं बाद में अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। मान लेते हैं अभी ये फॉर्मूला सही है, ये सब पे सम कर दिया अपन ने। तो अपन को क्या करना था Electric Field निकालने के लिए, इसको डिवाइड बाय क्यू करना था, तो इसके डिवाइड बाय क्यू कर देंगे तो अपने पास क्या जाएगा, one by four pi epsilon zero Q I R vector minus R I vector upon R vector minus R I vector का क्यूब, ठीक है। अब ये फॉर्मूला कैसे आया, ये कैसे फॉर्मूला, पिछली क्लास में तो मैंने कुछ और बताया था, पर ये दोनों फॉर्मूला सेम ही है। इसमें क्या है कि जो अपना ओरिजिन है, ओरिजिन अलग है। अब मैंने ओरिजिन मान लेता हूँ कि यहाँ पर नहीं माना है, पिछले वाले लेक्चर में क्या माना था, ओरिजिन इस क्यू पे ही था जिसपे फोर्स नाप रहे थे अपन, पर अब मान लेते हैं ओरिजिन उस पर नहीं है, किसी ओरिजिन यहाँ है जिससे आर वेक्टर दूरी पर है क्यू, और आर आई वेक्टर पे अपना क्यू आई क्यू आई वाला चार्ज। तो अपन क्या बोलेंगे, जो ये वेक्टर है क्यू और क्यू आई के बीच में, तो आर आई वेक्टर प्लस ये vector is equal to R vector का ट्राइंगल लॉ से, तो ये वेक्टर क्या आएगा, R vector minus R I vector. तो अपने पास ये वेक्टर आ गया R vector minus R I vector, उसकी लेंथ क्या होगी, मॉड इसका, इसका मैग्नीट्यूड होगा लेंथ। तो, तो अपन क्या बोलेंगे, और यूनिट वेक्टर क्या होगा, जो अपन आर कैप बोलते थे वो क्या हो जाएगा, जो आर वेक्टर, अपन को यूनिट वेक्टर की डेफिनेशन पता है ना, A vector upon magnitude of A, तो ये क्या है, ए वेक्टर यहाँ पर क्या है अपना, ये वाला वेक्टर, तो ये R vector minus R I vector है, तो और इसका मैग्नीट्यूड क्या है, इसका लेंथ क्या है, R vector minus R I vector की लेंथ, ठीक है। तो अपने पास डिस्टेंस आ गया, तो अपन इस फार्मूले में डालते हैं वापस ये सब। तो जब अपन का पहले फार्मूला था ना, उसमें यूनिट वेक्टर को रिप्लेस किया अपन ने, यूनिट वेक्टर को रिप्लेस कर दिया और उसके आर स्क्वायर को रिप्लेस कर दिया जो लेंथ का स्क्वायर था। अब ये पूछ रहे होगे कि लेंथ कैसे निकालेंगे, तो लेंथ ऐसे निकालेंगे कि अपन को क्या पता है कि आर वेक्टर की लेंथ पता होगी, आर आई वेक्टर की लेंथ पता होगी, तो इसकी लेंथ तो निकाल ही सकते हैं अपन। क्या करेंगे, R vector minus R I vector का डॉट ले लेंगे उसी के साथ, तो अपने पास उससे लेंथ आ जाएगी। जो कोसाइन रूल होता है ना, उससे लेंथ निकाल सकते हैं अपन इसकी। अच्छा, अब बात करते हैं Electric Field लाइंस की। Electric Field लाइंस बेसिकली क्या है, अपन Electric Field बनाई क्यों थी, Electric Field अपन ने इंट्रोड्यूस ही इसलिए की थी क्योंकि विजुअलाइज कर सके। तो Electric Field जो होती है ना, वो अपनी पानी की तरह होती है एक तरीके से, जब पानी फ्लो करता है ना उसका अपन विजुअलाइज कर सकते हैं, वैसे ही Electric Field को भी विजुअलाइज कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो अपनी प्रॉब्लम्स होती है ना वो बहुत आसान बन जाती है और उससे सॉल्व करने में भी आसानी होती है। तो ये एक टूल है विजुअलाइज करने का। तो जो Electric Field लाइन्स है ड्यू टू पॉइंट चार्ज, वो ऐसी दिखती हैं। ये पूरा एक स्पीयर है, इसको टू डी में मत सोचना, इसको थ्री डी में सोचो। थ्री डी में क्या है, एक स्पीयर सा होगा, एक स्पीयर को क्रॉस करेंगी बहुत सारी लाइन्स, तो उससे क्या होगा अपने पास थ्री डी में एक स्ट्रक्चर बनेगा, एक स्पेरिकल सिमेट्री टाइप की बनेगी कि स्पीयर में एक पॉइंट चार्ज बीच में रखा है और उस पर बहुत सारी फील्ड लाइंस क्रॉस कर रही हैं। तो कन्वेंशन क्या है अपना कि पॉजिटिव से फील्ड लाइंस निकलती हैं बाहर और नेगेटिव पे फील्ड लाइंस अंदर आती हैं। अच्छा, अपन को जैसे फील्ड लाइंस है उससे Electric Field की डायरेक्शन के बारे में पता चलता है और मैग्नीट्यूड के बारे में पता चलता है। मैग्नीट्यूड के बारे में भी बाद में बात करेंगे, अभी डायरेक्शन की बात करते हैं। डायरेक्शन सिंपली ऐसे है, जब अपनी Electric Field लाइन है ना उसके टेंजेंट होगी Electric Field, ठीक है। तो जैसे ये फील्ड लाइन है तो इसका टेंजेंट बना दो यहाँ पर। अच्छा, कभी कभार लोग बोलते हैं कि जो अपना क्या करते हैं, जो फील्ड लाइन होती है ना, वो जो अगर फील्ड लाइन पे क्यू रख दे अपन, तो जो पाथ ट्रेस करेगा वो फील्ड लाइन होती है, पर ऐसा नहीं होता है। क्यों ऐसा नहीं होगा? क्योंकि क्या होगा कि जैसे मैंने यहाँ पे क्यू रखा तो क्यू फील्ड लाइन के अलॉन्ग थोड़ी देर तक तो मूव करेगा, पर उसके बाद वेलोसिटी आ जाएगी एक्स्ट्रा, जिससे वो थोड़ा डेविएट हो जाएगा, फिर उस पर फोर्स लगेगा। तो मैं बना के दिखाता हूँ। जैसे मैंने रखा इसके इधर रख दिया मैंने, ठीक है, तो वो थोड़ी देर तक तो इसके अलोंग जाएगा जब तक वेलोसिटी कम थी, पर अब उसको वेलोसिटी भी इस डायरेक्शन में मिल गई, पर उसमें फोर्स अब कैसे लग रहा है, ऐसे लग रहा है थोड़ा सा। तो अब इसको वेलोसिटी चेंज करने में टाइम लगेगा थोड़ा सा, एकदम से इंस्टेंटेनियसली तो वेलोसिटी चेंज नहीं होती है, तो वो थोड़ा सा डिविएट कर जाएगा, ऐसे ऐसे डिविएट करते जाएगा, वो पाथ डेविएट होते जाएगा उसका। तो जो Electric Field है ना, फील्ड लाइन, वो अपन कैसे बनाते हैं कि उसका टेंजेंट है ना वो Electric Field होता है, ठीक है। जब फोर्स की डायरेक्शन से निकाल सकते हैं अपन, अपन को एक्सेलरेशन की डायरेक्शन पता होगी, वेलोसिटी की डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं होता है फील्ड लाइन का।
अच्छा, अब अपन इंटरप्रेट कैसे करें इन फील्ड लाइंस को कि क्या बता रहे हो मैग्नीट्यूड के बारे में। तो मैग्नीट्यूड के बारे में जैसे अपन को पता है electric field due to point charge क्या थी, ये थी electric field due to point charge one by four pi epsilon zero Q by R square R cap. तो अभी मैं क्लेम कर रहा हूँ, एक बोलता हूँ कि शायद ऐसा हो डेंसिटी ऑफ फील्ड लाइन से कोई लेना देना हो मैग्नीट्यूड का, ठीक है, ये मैग्नीट्यूड का साइन है। तो डेंसिटी ऑफ फील्ड लाइन के प्रोपोर्शनल होती होगी शायद, शायद फील्ड लाइंस का नंबर डेंसिटी है ना उसके प्रोपोर्शनल हो सकती होगी Electric Field. मैं क्लेम कर रहा हूँ ऐसा, अभी पता नहीं है हमें, तो अभी देखते हैं कैसे होगा वो। तो अगर ये ऐसा है तो अपन को क्या पता चलता है कि जो लार्जर चार्ज है ना उन पर ज़्यादा फील्ड लाइन निकलेगी एट ए डिस्टेंस। क्यों? जैसे मान लेता हूँ मैं कि जो फील्ड लाइन है, एक टू क्यू का चार्ज रखा है मैंने और एक क्यू का चार्ज रखा है मैंने, तो अगर मान लेते हैं कि जो Electric Field है वो उसकी दुगनी होगी इस वाले की, तो अगर डेंसिटी किसी आर डिस्टेंस पे आके मैंने एक स्फीयर लिया, इस पे स्फीयर लिया एक और इस पे स्फीयर लिया एक, तो इस दोनों का रेडियस आर है, तो जो डेंसिटी है ना मेरी, वो बेसिकली क्या होता है कि जो स्फीयर का वो है एरिया है, जितनी फील्ड लाइन से क्रॉस कर रही है divided by the area of the sphere, ठीक है। तो किसी डिस्टेंस पे जाके स्फीयर का रेडियस तो सेम है दोनों का, तो दोनों का एरिया भी सेम ही होगा, और दोनों का एरिया सेम है तो जो फील्ड लाइंस है उन पे डिपेंड करेगा नंबर ऑफ फील्ड लाइंस पे, बस जो डेंसिटी है मेरी, तो डेंसिटी मेरी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस पे डिपेंड करने वाला है। इसकी Electric Field डबल है इससे, तो इसकी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस क्या हो जाएँगी, डबल हो जाएँगी इससे, तो इससे जितनी भी फील्ड लाइन निकलेंगी ना वो इससे जो निकलने वाली क्यू से जो निकलने वाली फील्ड लाइन है उससे डबल होगा। तो मैंने क्या बोला, जो ये सिंबल है डेंसिटी के लिए, ये डेंसिटी है, तो ये डेंसिटी वो क्या है, number of field lines upon area of cutting. Area of cutting मतलब कि अपन पूरा एरिया निकालेंगे जितने भी फील्ड लाइंस क्रॉस कर रही हैं। तो जैसे मैंने क्या बोला था, जब मैंने कोई चार्ज रखा उसके अराउंड स्पीयर बनाऊँगा, उसमें पूरे में काटेंगी फील्ड लाइंस, जैसे मैंने पहले बताया था थ्री डी में सोचना है अपन को। तो स्पीयर का एरिया क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर पाई आर स्क्वायर. अब मैंने क्या बोला, number of field lines, number of field lines charge के प्रोपोर्शनल था, मैंने अभी बताया तुम्हें। तो number of field lines charge के प्रोपोर्शनल, तो मान लेता सी, तो सी कांस्टेंट है, proportionality constant into Q upon four pi R square. Sphere का एरिया क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो ये क्या है, अगर आप इसे एप्सिलॉन नॉट से डिवाइड और मल्टीप्लाई करें, जैसे एप्सिलॉन नॉट से यहाँ पे मैं डिवाइड कर देता हूँ और मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये जो चीज़ है मेरे पास, ये Electric Field आ गई मेरे पास। तो ये Electric Field और बाकी बचा क्या है, बाकी बचा सी एप्सिलॉन नॉट, तो ये भी कोई कांस्टेंट ही हो गया एक तरीके से, तो ये भी तो एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट ही है बस। तो जो मेरी स्पेक्ट, तो मैं क्या बोल सकता हूँ अब कि जो डेंसिटी है उसका प्रोपोर्शनल Electric Field, जैसे मैंने क्लेम किया था, तो ये सही निकला अपना। तो अपन क्या बोल सकते हैं कि जहाँ पे ज़्यादा डेंसिटी होगी फील्ड लाइंस की, वहाँ पे ज़्यादा Electric Field होगी। तो ये अपन को इंट्यूशन बना रहा है एक, कि Electric Field को Electric Field लाइन से कैसे ट्रांसलेट करना है। तो Electric Field लाइंस दी है अपन को, तो जहाँ पे ज़्यादा डेंसिटी है वहाँ पर ज़्यादा Electric Field है।
अच्छा, मैंने अभी बताया था एंड कहाँ पे हो सकती है। एंड या तो नेगेटिव चार्ज पे होगी या इन्फिनिटी पे होगी। इन्फिनिटी पे भी एंड हो सकती है। जैसे मान लेता हूँ कि पॉजिटिव चार्ज है, उससे केवल एक पॉजिटिव चार्ज रखा है, तो उसकी फील्ड लाइंस कहाँ एंड होगी, कहीं ना कहीं इन्फिनिटी पे जाके एंड होगी। और जो स्टार्ट कहाँ होंगी, स्टार्ट या तो इन्फिनिटी पे होंगी या पॉजिटिव चार्ज पे। तो जैसे नेगेटिव चार्ज है तो उस पर जो फील्ड लाइंस आ रही है वो स्टार्ट कहाँ पर हुई थी, इन्फिनिटी पे। और फील्ड लाइंस हमेशा कंटिन्यूस होंगे, फील्ड लाइंस को डिसकंटिन्यूस मत बनाना, ठीक है। जैसे यहाँ पे पूरे कंटिन्यूस जाएंगी straight lines. Never form a close loop, never form a close loop. Field lines कभी एक क्लोज लूप नहीं बनाएंगी, ये बाद में डिस्कस करेंगे अपन। तो एक क्लोज लूप नहीं, जैसे मैं ऐसे नहीं बना सकता फील्ड लाइंस, ये क्लोज लूप की तरह ये नहीं है, ये हटा दो। तो ये क्लोज लूप क्यों नहीं बना सकती अपन बात करेंगे। पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड लाइंस, ये ध्यान रखना है अपन को। जितनी भी बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड लाइंस की बात कर रहा हूँ, ये इलेक्ट्रोडायनेमिक फील्ड लाइंस के लिए सही नहीं होता, जो मैग्नेटिज्म में आएगा बाद में, तो उनके लिए ये सही नहीं है, वो क्लोज लूप बना सकती है। पर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड लाइंस है वो क्लोज लूप कभी नहीं बनाएंगी, और ये पोटेंशियल में डिस्कस करेंगे अपन। अच्छा, और दो जो फील्ड लाइंस है ना वो कभी क्रॉस नहीं कर सकती एक दूसरे को। क्यों? जैसे एक का टेंजेंट जहाँ पे क्रॉस करती है वहां पे मैंने टेंजेंट बनाया, पहले एक उसका बनाया और दूसरे का बनाया, तो अब क्या है Electric Field लाइन तो एक ही डायरेक्शन में हो सकते हैं। जैसे क्यों हो सकती है एक ही डायरेक्शन में, मैं उसी पॉइंट पे एक चार्ज रख देता हूँ और उसमें फोर्स निकालता हूँ, तो एक ही डायरेक्शन में तो फोर्स लगेगा। ऐसा तो नहीं कि एक ही पॉइंट पे दोनों डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, नेट फोर्स तो एक ही डायरेक्शन में होगा। तो ऐसा भी नहीं हो सकता कि जो दो फील्ड लाइन्स इंटरसेक्ट की वो एक ही डायरेक्शन में होगी नेट फील्ड, तो, तो दो डायरेक्शन में कैसे हो सकती है? तो इससे क्या पता चला अपना कि यहाँ पे तो फील्ड जीरो हो जाएगी अगर इंटरसेक्ट करी दो फील्ड लाइन्स तो, और जहाँ पे फील्ड जीरो हो जाती है फील्ड वहां पर लाइन ही नहीं होती है। अपन कहाँ फील्ड लाइन बनाएंगे, जहाँ पे Electric Field होती है, जहाँ पे Electric Field है ही नहीं वहां पे लाइन बना के क्या फायदा, ठीक है। तो अपन को क्या समझ आया कि नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स वहां पर जीरो हो जाएगी। चलो इस फॉर्मूले से देखते हैं अपन। इस फॉर्मूले से क्या था कि अगर अपनी डेंसिटी क्या है, अगर number of field line zero है, Electric Field के प्रोपोर्शनल Electric Field जहाँ पे है ही नहीं कहीं पर, तो वहाँ पे डेंसिटी जीरो होनी चाहिए, और एरिया तो कुछ ना कुछ होगा, तो number of field line zero होनी चाहिए अपनी, तो नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स वहाँ पे नहीं होंगी। तो यहाँ पर जहाँ पे फील्ड ही नहीं है वहाँ पर फील्ड लाइन्स भी नहीं होंगी, तो अपनी जो इंटरसेक्ट कर रही है अगर फील्ड लाइन्स, तो मतलब वो हो ही नहीं सकती फील्ड लाइन्स, तो मतलब कॉन्ट्रडिक्शन आया एक। तो इसको सिंपली कैसे बोले, सिंपली ऐसे याद रखना है कि अगर दो फील्ड लाइन्स इंटरसेक्ट करती हैं तो दो डायरेक्शन में हो जाएगी फील्ड, पर नेट फील्ड तो एक ही डायरेक्शन में हो सकती है, तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि दो फील्ड लाइन इंटरसेक्ट करें, तो अपन कह ही नहीं सकते कि दो फील्ड लाइन इंटरसेक्ट की है। हम्म, तो अपन फील्ड लाइंस बनाते हैं। अब देखो दो प्लस क्यू रखे अगर मान लेते हैं, तो अगर एक प्लस क्यू होता केवल तो नॉर्मली रेडियल फील्ड होती, नॉर्मली रेडियल फील्ड होती, तो अगर केवल रेडियल फील्ड होती ऐसे बेंडिंग नहीं होती तो ये दोनों इंटरसेक्ट कर जाती। पर अभी मैंने क्या बताया, दो फील्ड लाइन इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, तो दो फील्ड लाइन इंटरसेक्ट नहीं करती तो एक दूसरे से इंटरसेक्ट बचाने के लिए वो ऐसे बेंड कर जाती है ऊपर की तरफ।
ऐसे बेंड कर जाती है। तो अब एक क्वेश्चन है तुम्हारे लिए कि क्या करना, ये क्यू ही रहने देना और इसको टू क्यू कर देना, तो बताना मुझे फील्ड लाइंस कैसे चेंज होंगी। मैं तुम्हारा, तुम्हें थोड़ा हिंट दे देता हूँ क्या होगा चेंज, कि इससे ज़्यादा फील्ड लाइंस निकलेंगी, इससे ज़्यादा फील्ड लाइंस निकलेंगे, और जो जीरो फील्ड वाला रीजन है ना वो कहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, इस साइड शिफ्ट हो जाएगा। इस साइड क्यों शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि जल्दी फील्ड जीरो हो जाएगी इस साइड, इसके आसपास फील्ड जीरो होगी। तुम प्रूव करने की कोशिश करना कि यहाँ ज़्यादा शिफ्ट क्यों हो गया है जीरो फील्ड वाला रीजन। और अब देखते हैं प्लस क्यू और माइनस क्यू रखा है, तो ये इसको कहते हैं डायपोल। डायपोल राइटिंग अच्छी नहीं आ रही है पर ठीक है, डायपोल है ये। तो डायपोल क्या करता है, डायपोल में क्या है, एक प्लस चार्ज रखते हैं, एक माइनस चार्ज रखते हैं, दोनों का सेम मैग्नीट्यूड रखते हैं। तो इससे क्या है, अपने को पता है पॉजिटिव चार्ज से क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज से तो फील्ड एमिट होती है, और नेगेटिव से क्या होता है, फील्ड उस पर एंड होती है। तो जो फील्ड लाइन है ना उसको एंड होने की जगह मिल रही है यहाँ पर, तो जो प्लस से चार्ज आ रही है ना वो थोड़ी एंड हो जा रही है इस पर, ऐसे कर्व कर रही है वो, तो कर्व करने के बाद वो माइनस चार्ज पे एंड हो जा रही है। अब दोनों अगर मैं मान लेता हूँ टू क्यू कर देता यहाँ पर, ऐसे टू माइनस टू क्यू कर देता, तो इसमें डबल फील्ड लाइन एंड होती, और ये जो मैक्सिमा है, ये जो ऐसा जीरो वो हो रहा है, ये जो रीजन आ रहा है जहाँ पे ये परपेंडिकुलर हो जा रही है फील्ड, वो भी शिफ्ट हो जाता है। पर वो बाद में बात करेंगे जब पोटेंशियल की बात करेंगे, क्योंकि पोटेंशियल में ज़्यादा अच्छा समझ आता है, इक्विपोटेंशियल सरफेस होती है बेसिकली, तो ये पोटेंशियल के बिना ज़्यादा नहीं समझ आएगा। तो समझ गए। तो प्लस क्यू डायपोल की फील्ड लाइन्स ऐसी बनती हैं, ऐसे लूप कर रही होती हैं, वो लूप कर रही होती हैं, ठीक। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, और नेक्स्ट वीडियो पर अपन बात करेंगे इलेक्ट्रिक फ्लक्स की और थोड़ा डिस्कस करेंगे सॉलिड एंगल के बारे में। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.